हेलो एवरीवन, मैं अभिनव सिंह राठौर स्वागत करता हूं आप सभी का Magnet Brains पे, एक ऐसा यूट्यूब प्लेटफॉर्म जो कि आपके लिए लेकर आता है क्वालिटी कंटेंट, वो भी बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। जी हाँ, अगर आप हमारे वेरियस प्लेटफॉर्म्स पे आते हैं, जैसे कि यूट्यूब प्लेटफॉर्म हो गया, हमारा वेबसाइट हो गई और हमारा एप्लीकेशन हो गया, तो इन सब पे आके आप अगर दो या तीन वीडियोस देखते हैं तो आपसे किसी भी टाइप का कूपन कोड नहीं मांगा जाएगा। Hundred and hundred percent free education आपके लिए Magnet Brains डेडिकेटेडली लेकर आता है। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अबाउट एमसीक्यू क्वेश्चंस, अचीवर्स और बिगिनर्स लेवल देखेंगे देखेंगे कुछ नए टाइप के क्वेश्चंस अचीवर्स में कि कैसे उनको सॉल्व करा जा सकता है इस पर्टिकुलर political science के एस्पेक्ट में। तो टॉपिक का नाम है आपका constitution design and democratic rights. तो दो टॉपिक कंबाइंड है, ऑफकोर्स सी बात है, पार्ट वन पार्ट टू में भी हमने इसको रिवीजन पूरा शूट करा था। तो चलिए without any kind of further wait, present है आपके सामने सबसे पहला सवाल। As the supreme law of the country, the dash determines the rights of the citizen. As a कौन सा क्या है, सुप्रीम लॉ है जो कि क्या करेगा, rights of the citizen decide करेगा। ठीक है, चलो लॉ की बात करते हैं तो गवर्नमेंट, पार्लियामेंट और जुडिशरी जो है ये क्या है, ये लॉ नहीं है। ठीक है, पार्लियामेंट की बात करता हूं तो पार्लियामेंट लॉ मेकिंग है, ठीक है, गवर्नमेंट लॉ इंप्लीमेंटिंग है, और जुडिशरी लॉ का रक्षा करने के लिए है, लॉ का डिफेंस करने के लिए आप कह सकते हो एक नाइट वॉच के रूप में है। बट हम लॉ की जब बात करते हैं, सुप्रीम लॉ की बात करते हैं, तो वो आ जाता है हमारा क्या, संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन। सो कॉन्स्टिट्यूशन ही क्या है, हमारा एक सुप्रीम लॉ ऐसा है जो कि सिटीजन्स को उनकी राइट्स देता है और ये इंश्योर करता है कि उनके राइट्स जो है वो कोई वायलेट नहीं कर पाए। आंसर क्या हो जाएगा इसका, A, constitution. Apartheid was the name of system of racial discrimination. तो अपार्थीड क्या था, एक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का सिस्टम था। ठीक है, unique to which of the country. यहाँ पे बात करते हैं किसके बारे में, कंट्री के बारे में। तो चाइना, इराक, साउथ अमेरिका और साउथ अफ्रीका हमारे सामने आता है। तो चाइना की बात करते हैं तो सिंगल पार्टी है, इराक की बात करते हैं तो उस टाइम पे यहाँ सद्दाम हुसैन साहब का था। साउथ अमेरिका की बात करते हैं तो साउथ अमेरिका एक पूरा कॉन्टिनेंट है, कोई कंट्री नहीं है। ठीक है, तो हमारे पास तीन ऑप्शन यहीं कैंसिल हो जाते हैं। आंसर क्या जाएगा, साउथ अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका में अपार्थीड सिस्टम था जो कि ऑफिशियली अडॉप्ट करा जाता है यूरोपियन गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि क्या था, एक ऐसा सिस्टम था ऑफ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन। यहाँ पे क्या करा था, स्किन कलर के बेसिस पे लोगों को सेग्रीगेट किया था, उनके लिए अलग अलग लॉस बना दिए थे। आंसर क्या जाएगा इसका, D, South Africa. Which of the following does not come under right to freedom. इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो राइट टू फ्रीडम की जो आपकी फंडामेंटल राइट है उसके अंडर में नहीं आता। Right to move freely throughout the countries ये आता है, right to freedom and expression ये सबसे पहला आता है, right to participate in armed rebellion, भाई साहब ये ऑप्शन गलत है। ठीक है, आप क्या कर सकते हो, आप एक जगह पे इकट्ठे हो सकते हो, आप प्रोटेस्ट कर सकते हो, आप एसोसिएट हो सकते हो, बट आप पीसफुल तरीके से आप क्या होगे, आप एक जगह गैदर करोगे और प्रोटेस्ट करोगे। आर्म्ड रिबेलियन की बात जब आती है तो ये बिल्कुल भी आपका एक फंडामेंटल राइट तो कहीं से हो ही नहीं सकता। ठीक है, आंसर क्या जाएगा हमारे पास सी, तो डी तक जाने की जरूरत ही नहीं है।
In South Africa, beside the white Europeans and the native blacks, there were people of mixed race. तो ये सीधा सीधा बता रहा है कि there were people of mixed race who were called. तो इस अपार्थाइड सिस्टम में जब हमने बात करी थी कि on the basis of skin colour लोगों को सेग्रीगेट करा गया था, तो हमारे पास आते हैं एक वाइट्स, हमारे पास आते हैं एक ब्लैक्स। तो तीसरी कैटेगरी ऑफ लोगों की कौन सी थी? मिक्स्ड, कलर्ड, ब्राउन्स या नन ऑफ दीज। तो हम बात करते हैं किसके बारे में? कलर्ड के बारे में। तीसरी कैटेगरी क्या आती है? कलर्ड की आती है। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा इसका? B, coloured. Which of the following fundamental rights is the heart and soul of our constitution? कौन सा ऐसा fundamental right heart and soul of our constitution है? तो सबसे पहले ये बोला किसने था? तो ये हमारे अंबेडकर साहब ने, बाबा साहब अंबेडकर ने बोला था। ठीक है, किसने बोला था? ये बाबा साहब अंबेडकर ने बोला था। और जब हम बात करते हैं ऐसे फंडामेंटल राइट की जो कि क्या है, हार्ट एंड सोल है पूरे के पूरे संविधान का, तो right to equality, right to freedom, culture and educational right और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो इन सब में से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है भाई? ये एक ऐसा फंडामेंटल राइट्स जो बाकी फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स कराने में हेल्प करेगा और गारंटी करेगा कि आपकी फंडामेंटल्स अगर वायलेट होती है तो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है, एक ऐसी बॉडी है, एक ऐसी गवर्नमेंट बॉडी है जो आपकी क्या करेगी, आपकी बात सुनेगी और आपके फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स कराएगी। Article number 32 which is your right to constitutional remedies, इसी को बोला जाता है क्या, heart and soul of our constitution. Answer क्या जाएगा? D, right to constitutional remedies, article number 32. Since 1950, the blacks, colored and dash fought against the apartheid system. देखो यहाँ पे ब्लैक्स, कलर्ड और तीसरा क्या था, व्हाइट था। बट यहाँ पे एक और कैटेगरी आती है कि किसने सिंस 1950 से अपनी अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस की छत्र छाया में आपके लिए अम्ब्रेला में प्रोटेस्ट करते हैं, तो हमारे इंडियंस। साउथ अफ्रीका से हमारा बहुत पुराना क्या है, रिश्ता है। गांधी जी भी यहाँ पे गए थे, उन्होंने भी क्या करा था, यहाँ पे बहुत से अलग अलग लॉस के अगेंस्ट में सत्याग्रह करा था, सिविल डिसोबीडियंस करा था, नॉन कोऑपरेशन करा था। ठीक है, तो इसलिए आंसर क्या है इसका, ए इंडियंस। ठीक है, इंडियंस भी वहाँ पे क्या कहते हैं, एक अलग प्रॉपर कैटेगरी करे गए थे। Which organization led the struggle against the policies of segregation? Again हम बात कर रहे हैं यहाँ पे किसके बारे में, अफ्रीका के बारे में। ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करी जाए तो वो सेग्रीगेशन के अगेंस्ट बिल्कुल नहीं थे, वो पूरे के पूरे डायनेस्टिक रूल के अगेंस्ट में थे। डायनेस्टिक भी नहीं कहूंगा, एक डिस्पोटिक रूल के अगेंस्ट में थे, कंपनी रूल के अगेंस्ट में कर रहे थे। ठीक है, तो इसलिए ये तो हट जाएगा। ठीक है, हमारे पास साउथ अफ्रीकन कांग्रेस और इंडियन अफ्रीकन कांग्रेस नाम की कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं आती है। आंसर क्या आ जाएगा इसका, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस, ANC। तो अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस ही वो एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन रहती है जो 1950 से लेकर उन्नीस सौ चौरानवे बानवे तक क्या करती है, प्रोटेस्ट करती है और रेगुलरली नॉन वायलेंट तरीके से इस अपार्थाइड सिस्टम के अगेंस्ट में क्या करती है, एक रेवोल्यूशन, एक रिवोल्ट छेड़ती है। आंसर क्या जाएगा इसका, B, African National Congress.
The apartheid government came to an end on 26th April 1994. Finally 1994 को जब एक नया कॉन्स्टिट्यूशन लागू होता है, एक नया फ्लैग अनफर्ल्ड होता है जो कि क्या करता है, इस अपार्थाइड सिस्टम की जो एंड है उसको मार्क करता है। तो 26 अप्रैल 1994 को क्या होता है, अपार्थाइड ऑफिशियली फिनिश हो जाता है, नया कॉन्स्टिट्यूशन भी इनैक्ट हो जाता है। आंसर क्या जाएगा इसका, 1994। The system of apartheid divided people and labeled them on the basis of their religion, caste, skin color, educational qualification. बहुत इजी क्वेश्चन है, आंसर क्या जाएगा, स्किन कलर। स्किन कलर के बेसिस पे क्या करा था इन्होंने, लोगों को सेग्रीगेट कर दिया था। ब्लैक्स थे, कलर्ड थे, इंडियंस थे और फाइनली व्हाइट्स थे। आंसर क्या जाएगा, C, skin colour. Who among the following leaders was educationist, ठीक है भैया, ऑथर एंड थियोलॉजियन। थियोलॉजियन वो इंसान होता है जो कि रिलीजन्स की स्टडी करता है, ठीक है। तो थियोलॉजी पढ़ने वाला इंसान थियोलॉजी, थियोलॉजियन होगा, ठीक है। थियोलॉजी क्या होती है, जो रिलीजन्स की स्टडी होती है। Who opposed Muslim separatist politics, ठीक है भाई, इनमें से ऐसा कौन सा इंसान है जो कि एजुकेशनिस्ट भी था, ऑथर भी था, थियोलॉजियन भी था और वो मुस्लिम सेपरेटिस्ट पॉलिटिक्स के खिलाफ था। इन चारों में से सारे ऑप्शन सही हैं, ठीक है। किसके लिए जब बात करते हैं मुस्लिम सेपरेटिस्ट पॉलिटिक्स की जब हम बात करते हैं तो ये चारों उसमें क्या आ जाते हैं, सही सही आ जाते हैं। वल्लभ भाई पटेल, अबुल कलाम आज़ाद, राजेंद्र प्रसाद और जवाहरलाल नेहरू, ये अपने आप में सब में क्या थे, ये ऑथर्स भी थे, ठीक है, ये क्या थे, ऑथर्स थे। बट जब हम बात करते हैं एजुकेशनिस्ट और थियोलॉजियन के बारे में, तब हमारे पास आंसर आता है अबुल कलाम आज़ाद, जो हमारे फर्स्ट एजुकेशनल मिनिस्टर भी रहे हैं। यही थे जो बेसिकली इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो अबुल कलाम आज़ाद साहब हैं। ये हमारे फर्स्ट एजुकेशनल मिनिस्टर भी थे, एजुकेशनिस्ट थे, ऑथर थे और थियोलॉजियन भी थे। आंसर क्या जाएगा इसका, B, Abul Kalam Azad. The South African Constitution inspires dash all around the world. Whites, apartheid, देखो अपार्थाइड तो हो गई नहीं, ठीक है। वाइट्स, ब्लैक्स, डेमोक्रेट्स की बात आ जाती है तो वाइट और ब्लैक की जब बात आती है तो ये क्या है, सेपरेटिज्म दिखाते हैं, ये रेशियलिज्म दिखाते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है ये भी कैंसिल हो जाएगा। भाई अगर कोई इंसान जो ब्लैक है वो अगर दूसरी कंट्री में रह रहा है तो अफ्रीका का क्या इंस्पायर करेगा उसको, कुछ नहीं, ठीक है। आंसर क्या जाएगा, डेमोक्रेट्स, क्योंकि यही लोग जो हैं वो जो डेमोक्रेसी को बना के रख सकते हैं और यही लोग हैं जो डेमोक्रेसी के साथ चल सकते हैं। आंसर क्या जाएगा इसका, A, Democrats. Select the incorrect statement, ठीक है। Whites agreed to the principle of majority rule, ये बिल्कुल करेक्ट है। नीचे वाला देखते हैं, black agrees that the property of whites would not be taken away, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। The black agrees that the majority rule will not be absolute, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। The white did not agree to accept any basic right of the poor and workers, ये स्टेटमेंट जो है वो गलत है। वाइट्स ने एग्री करा था, फाइनली जब कॉन्स्टिट्यूशन बात बनाने की बात आई थी, सब आपस में बैठे थे, बात कर रहे थे, तो इन चीज़ों पे एग्री हुआ था और वाइट्स ने भी ये एग्री करा था, ठीक है। यहाँ से डिड नॉट अगर हटा दिया जाए तो उन्होंने एग्री करा था to accept basic rights for poor and workers. Answer क्या जाएगा इसका? बी, जो कि क्या है, एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट सामने आपके आता है। चलिए, dash of a country is a set of written rules. चलो भाई यहां से देखते हो क्या है सेट ऑफ रिटन रूल्स क्या है, ठीक है। आ जाते हैं ऑप्शंस पे, पार्लियामेंट, लेजिस्लेचर, प्रिंसिपल्स, इन तीनों की बात, पार्लियामेंट लेजिस्लेचर की बात आती है, ये तीनों क्या है, ये दोनों जो हैं ये ऑर्गन्स के नाम पे आ जाते हैं या इंस्टीट्यूशंस। प्रिंसिपल्स की बात आती है तो ये क्या है, आइडियल्स हैं, बट ये कहीं रिटर्न नहीं है। आंसर क्या जाएगा, नन ऑफ दिस, क्योंकि आंसर क्या है दोस्तों, कॉन्स्टिट्यूशन। क्या है, constitution is a set of written rules that are accepted by all people living together in a country. Answer क्या जाएगा इसका, D, none of these. Select the incorrect statement. चलो, the non whites did not have voting rights, blacks were forbidden for living in white areas, दोनों सही हैं। चलो, Nelson Mandela was tried for murder, नहीं, he was tried for treason, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आंसर क्या आएगा इसका, C. Which among the following is not a fundamental right? क्या है, फंडामेंटल राइट नहीं है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन आपका फंडामेंटल राइट है। यहाँ पे बात होती है चाइल्ड लेबर के बारे में, बॉन्डेड लेबर के बारे में, फोर्स्ड लेबर के बारे में और आपके ह्यूमन ट्रैफिकिंग के बारे में। Right to freedom of religion, ये भी हमारा फंडामेंटल राइट है। यहाँ पे बात होती है प्रोफेस, प्रोपोगेट और इसको एक्सेप्ट करने की, जो भी रिलीजन आप करना चाहो वो बिल्कुल कर सकते हो। राइट टू प्रॉपर्टी, देखो राइट टू प्रॉपर्टी शुरुआत में 19 आर्टिकल नंबर 19 एफ में आया करता था, ठीक है। Initially this was a fundamental right, but forty fourth constitution amendment होता है, कौन सा फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होता है जो कि इसको प्लेस कर देता है एज अ लीगल राइट और डाल देता है किसमें, आर्टिकल 300 ए में, ठीक है। तो currently as of now right to property आपका क्या है, फंडामेंटल राइट नहीं है, वो क्या है आपका एक लीगल राइट है। तो इसका आंसर क्या होगा, सी, राइट टू प्रॉपर्टी। चलो, in Guantanamo Bay there was a prison controlled by, देखो ग्वाटामानो बे की बात करते हैं तो ये क्यूबन कोस्ट पे आता है, ठीक है। क्यूबा किसके पास है, तो हमारे नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में आ जाता है। नॉर्थ अमेरिका में से कौन सी प्रोमिनेंट कंट्री है, तो यूएसए, ठीक है। इन सब की बात करते हैं तो ये यूरोप और आपके एशिया में आ जाते हैं। तो आंसर क्या होगा इसका, डी, यूएसए। चलिए, the constitution of India was adopted on, ध्यान रखना यहाँ पे हमारे पास दोनों ऑप्शन अवेलेबल हैं।
ठीक है, ये दोनों तो सीधे सीधे कट जाते हैं, ठीक है, सीधी सी कहानी है। वॉज अडॉप्टेड ऑन, कब हमने इसको अडॉप्ट करा था, कब हमने इसको कंप्लीटली इन्फोर्स नहीं करा था, कब हमने इसको फाइनली अडॉप्ट करा था। जब हम अडॉप्शन की बात करते हैं तो आ जाता है कौन सा, 26 नवंबर 1949। आंसर क्या होगा इसका, 26 नवंबर 1949, ना कि 26 जनवरी 1950। जब यहाँ पे आता है कंप्लीटली इन्फोर्स्ड तब हम बोलते हैं क्या, 26 जनवरी 1950, ठीक है। इवन जब हम सिंपल वर्ड इन्फोर्स यूज करेंगे तो हम 26 नवंबर, क्योंकि हमारे प्रियम्बल में साफ दिया हुआ है on this day of 26 November 1949 we hereby adopt and enact, ठीक है, अडॉप्ट एंड इनैक्ट की बात आ जाती है तो 26 नवंबर की ही बात आएगी। तो शब्दों का बहुत बारीकियत से यहाँ पे ध्यान रखिएगा, स्पेशली political science में। Who was the president of Constituent Assembly? President of Constituent Assembly सब हम बात करते हैं, सबसे पहले हुआ करते थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट होते कौन, राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो सबसे पहले ये क्या थे, टेम्परेरी थे, परमानेंट नहीं थे। परमानेंट कौन थे हमारे, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। चलिए बात करते हैं बी आर अंबेडकर की, तो वो ड्राफ्टिंग कमेटी के प्रेसिडेंट थे। जवाहरलाल नेहरू के पास बहुत सारी क्या थी आपकी यूनियन को लेके जो कमिटीज थी वो थी, एक्सेप्ट यूनिफिकेशन, ठीक है। महात्मा गांधी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में नहीं थे। जी हाँ, Mahatma Gandhi was not a part of the assembly. Answer क्या जाएगा आपके पास, D doctor Rajendra Prasad. Answer क्या आएगा, D doctor Rajendra Prasad. She was a poet, writer, political activist and one of the among one among the foremost women leader in Congress. ठीक है, ये क्या आ गया, वुमेन लीडर इन कांग्रेस की बात आ रही है। चलो, अरुणा आसिफ अली, इंदिरा गांधी। अरुणा आसिफ अली का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट था कैसे क्विट इंडिया मूवमेंट में। इंदिरा गांधी जो थी इंडिपेंडेंस से प्री नहीं थी, प्री इंडिपेंडेंस नहीं थी, ठीक है। तो अरुणा आसिफ अली क्या थी, फोरमोस्ट लीडर्स इन कांग्रेस की बात आ जाती है। तो हाँ, इंदिरा गांधी लीडर थी कांग्रेस की, बट बिफोर इंडिपेंडेंस नहीं थी। सरोजनी नायडू, दुर्गाबाई देशमुख, ये यहाँ पे आता है। चलो नेक्स्ट हिंट देखते हैं। Later she became a governor of Uttar Pradesh. Governor of Uttar Pradesh की बात आती है तो वो हमारी सरोजनी नायडू जी ही हैं, यही थी जो गवर्नर ऑफ उत्तर प्रदेश बनती हैं। तो आंसर क्या जाएगा इसका, बी सरोजनी नायडू। इवन सरोजनी नायडू ही थी जिन्होंने गांधी जी को कन्विंस करा था कि दांडी मार्च पे भी वुमेन्स को आने दीजिए, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में भी, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में भी आप किसको आने दीजिए, पार्ट लेने दीजिए, तो हमारे वुमेन्स को। आंसर क्या जाएगा इसका, B Sarojini Naidu.
According to Indian constitution law apply in the same manner to all regardless of a person status. ठीक है, it comes under which of the following rights. तो कॉन्स्टिट्यूशन रेमेडी आर्टिकल 32 नहीं होगा। यहाँ पे क्या होगा कि हर एक को ये हक है कि अगर वॉयलेट होता उनका फंडामेंटल राइट तो सुप्रीम कोर्ट इन्फोर्स कराएगा। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन भी नहीं आएगा, राइट टू फ्रीडम भी नहीं आएगा, आएगा क्या, right to equality, article number 14 से लेके 18 के बीच में। ठीक है, स्पेसिफिकली अगर मैं स्टेटमेंट की बात करूं तो आ जाता है आर्टिकल 14। ठीक है, चलिए आंसर क्या आ जाएगा इसका, ए, राइट टू इक्वालिटी। चलिए अब देखते हैं कुछ हम क्या अचीवर्स लेवल या हाई ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस। ठीक है, चलिए फिल इन द ब्लैंक है। ठीक है, after the emergence of new democratic South Africa, मतलब यहाँ पे अपार्थाइड के एंड होने की बात की बात हो रही है। Black leaders appeal to the fellow blacks to dash the whites. चलो, रिवेंज फॉरगिव टॉर्चर फॉरगिव। ठीक है, तो हमारे पास क्या आ रहा है, रिवेंज तो ऑब्वियस सी बात है भाई नहीं चाहेंगे, क्योंकि ये एक आइडियल साउथ अफ्रीका का जो कॉन्स्टिट्यूशन बनता है वो बाकी जगह डेमोक्रेट्स के लिए बहुत आइडियल रहता है, तो रिवेंज हट जाएगा, टॉर्चर हट जाएगा, तो ए और सी तो हमारे सामने यहीं गए, ए गया और सी गया। ठीक है, पूरे पूरे ऑप्शन हमारे सामने गए, बचता क्या है, बी और डी। ए गया था और सी गया था, हाँ ए और डी बचता है। चलो, black leader appeal the fellow blacks to forgive the whites for the atrocity they had committed while in power. They said let's build a new South Africa based on equality of all. ठीक है, हमारे पास क्या बच रहा था, बी और डी बच रहा था। ठीक है, ये क्या बोल रहा है statement, let build a new South Africa based on equality of all. ठीक है, ऑफ ऑल क्या हमारे पास क्या है, क्लास या रेस। तो जाहिर सी बात है कि अपार्थाइड सिस्टम क्या था, रेशियल सेग्रीगेशन का था, इसलिए उसको हटाने की बात आ रही है। तो हमको क्या बनाना है, एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है जो सभी रेसेस को अकोमोडेट करे। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, सीधा सीधा डी आ जाएगा। क्यों अब, क्योंकि अब तो बी भी कैंसिल हो चुका है। आंसर क्या जाएगा इसका, सीधा सीधा डी आ जाएगा। चलिए एक बार लगा के देख लेते हैं पूरा। ठीक है, हाँ, they said to build a new South Africa based on equality of all races and men and women on क्या जाएगा, डेमोक्रेटिक वैल्यूज। ठीक है, social justice and human rights. Answer क्या जाएगा इसका, डी। चलिए read the following statement and choose which one are true and which ones are false. ठीक है, a secular state is one that does not establish any religion as official religion. ये बिल्कुल ट्रू है। ठीक है, बिल्कुल ट्रू बात है। सेक्युलर स्टेट वही होगा जिसने कोई भी ऑफिशियल रिलीजन को अडॉप्ट नहीं करा होगा। According to the Indian constitution a person is free to change his or her religion. बिल्कुल ट्रू बात है, ये आपके राइट टू रिलीजियस फ्रीडम में आता है। The state should not be neutral and impartial in dealing with all the religions. ये गलत स्टेटमेंट है। स्टेट शुड बी न्यूट्रल, ठीक है, स्टेट शुड बी न्यूट्रल, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, फॉल्स हो गया।
Freedom of practice religion means that a person can do whatever he wants in the name of religion. ये भी फॉल्स हो गया भाई साहब, आप एक इंसान की बलि लगा नहीं सकते इन नेम ऑफ रिलीजन, ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते। हमारे पास कहता है true true false false, options देखते हैं तो true true false false, option number C आ जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट हमारे पास आता है refer to the Venn diagram. Venn diagram देखिए, ये हमारे पास तीन चीजें वाई, एक्स और जेड दे दी हैं और हमको तीन लोगों के नाम दे दिए हैं। क्या तीन लोगों के नाम दे दिए हैं, ठीक है। चलिए वाई क्या इंडिकेट कर रहा है, जो सिर्फ वल्लभ भाई पटेल और राजेंद्र प्रसाद होंगे। एक्स क्या इंडिकेट कर रहा है, जो तीनों होंगे, और जेड क्या इंडिकेट कर रहा है, जो सिर्फ अबुल कलाम आजाद होंगे, ठीक है। समझ में आया? तो वाई कौन होगा, पटेल साहब प्लस राजेंद्र प्रसाद जी। एक्स क्या होगा, ऑल थ्री, और जेड क्या होगा, सिर्फ अबुल आजाद। चलो इनके बारे में हम थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। चलो क्या बोल रहा है, एक्स क्या होगा, एक्स इज कांग्रेस लीडर, तो हमको पता है एक्स क्या है, ऑल थ्री है, तो एक्स कांग्रेस लीडर है, बिल्कुल है, ठीक है। हमारे पास वाइबल ऑप्शन ए आ जाता है। नेक्स्ट भी बोलता है लॉयर, तो अबुल कलाम आजाद जी की जब हम बात करते हैं तो ये लॉयर नहीं थे, ये क्या थे, एजुकेशनिस्ट थे, ये लॉयर नहीं थे, ठीक है। सी की बात करते हैं, ऑथर की बात करते हैं, ऑथर भी हमारे पास ऑप्शन वाइबल है और हमारे पास कांग्रेस लीडर भी ऑप्शन वाइबल आ जाता है, ठीक है। चलो वाई की बात करते हैं, ठीक है, लॉयर, तो वल्लभ भाई पटेल और राजस्थान, वाई क्या हो गया, पटेल साहब हो गए और राजेंद्र प्रसाद जी हो गए, तो ये दोनों लॉयर थे, बिल्कुल सही बात है, ये दोनों क्या थे, लॉयर थे। कांग्रेस लीडर थे क्या, बिल्कुल सही थे। बरदौली सत्याग्रह में इनका रोल था क्या, तो नहीं, सिर्फ बरदौली सत्याग्रह में सिर्फ वल्लभ भाई पटेल का रोल था, जिसको करने के बाद यहाँ की वुमेन्स इनको क्या करती हैं, गांधी जी के द्वारा सरदार की उपाधि प्रोवाइड करवाती हैं। तो ये ऑप्शन हमारे सामने चला जाता है। ऑथर की बात आती है तो ऑफकोर्स ये दोनों भी ऑथर थे, अभी तक सब सही है, ठीक है। जेड पे आते हैं, एजुकेशन मिनिस्टर, जेड क्या है, सिर्फ अबुल कलाम आजाद है, एजुकेशन मिनिस्टर थे, ये भी एजुकेशन, ये तो ऑप्शन तो सीधे गए। चंपारण सत्याग्रह में अबुल कलाम आजाद का कोई भी रोल नहीं था। आंसर क्या जाएगा आपके सामने, ए। आंसर क्या जाएगा, ए। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, वेन डायग्राम के थ्रू आपको क्या कर दिया गया है, ऑप्शंस प्रोवाइड कर दिए गए हैं। वेन डायग्राम समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। जहां ये सिर्फ दो गोले मिल रहे हैं वो है वाई, जहां ये तीनों गोले मिल रहे हैं वो है एक्स, और जहां ये जेड जो है अबुल कलाम आजाद ये कहीं पे भी नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो इसलिए ये तीस चीज समझना, वेन डायग्राम को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। आंसर क्या जाएगा इसका, ए। ए।
चलिए, which of the following is the work of the constitution. Constitution में इनका क्या क्या, या फिर इस पर्टिकुलर गिवन ऑप्शंस में से कॉन्स्टिट्यूशन का काम क्या क्या है। मल्टीपल चीजें हैं तो हमारे पास ऑप्शन भी मल्टीपल होंगे। हाँ बिल्कुल, हमारे पास ऑप्शन भी मल्टीपल है। चलो, it generates a degree of trust that is necessary for different kind of people to live together. बिल्कुल सही बात है। इट्स, चलो मतलब वन करेक्ट है, ठीक है। अगर ऐसा कुछ है जिसमें वन नहीं हो तो देखो सी हट गया, सी सीधे सीधा हट गया, ठीक है, समझ में आया। सी सीधे सीधा ऑप्शन हट गया, क्यों? क्योंकि उसमें वन नहीं है। It specifies how the government will be constituted, बिल्कुल सही बात है। It lays down limit on the powers of the government, बिल्कुल इनको इनैक्ट करती, बताती है कि गवर्नमेंट क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती। It expresses the aspiration of people about creating a good society, जो हमारा प्रियम्बल कर देता। तो चारों स्टेटमेंट सही है, D option one two three and four, क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, match the following columns and choose the correct option. ठीक है भैया, कर लेते हैं। चलो, बलदेव सिंह जी को मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ। बलदेव सिंह जी हमारे क्या थे? डिफेंस मिनिस्टर थे यूनियन कैबिनेट में। तो थ्री का क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा, ठीक है। चलो, एच सी मुखर्जी साहब भी जो थे वो गवर्नर ऑफ वेस्ट बंगाल रह चुके हैं, तो फोर का क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा। अब हमारे पास बनता है जयपाल सिंह और टी टी कृष्णाचारी। जयपाल सिंह की जब हम बात करते हैं तो जयपाल सिंह थे फाउंडर ऑफ झारखंड पार्टी, तो टू का थ्री और आ जाएगा वन का वन। चलिए ऑप्शंस देखते हैं। चलो आ, वन का वन, ठीक है, तो हमारे पास आ जाता है बी और सी ऑप्शन हमारे पास रहते हैं, ठीक है। टू का आता है हमारे पास थ्री, तो हमारे पास आ जाता है बी ऑप्शन। आंसर क्या होना चाहिए इसका? ऑप्शन नंबर बी। तो ये थे कुछ सवाल आपके सामने। यहाँ पे हमने एक वेन डायग्राम वाला क्वेश्चन देखा जो कि बहुत ही डिफरेंट था और बहुत ही क्रिटिकल थिंकिंग वाला था। तो ऐसे ही क्वेश्चन हम आपके लिए और भी आगे लाते रहेंगे। Magnet Brains आपके लिए लेकर आता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सभी कोर्सेज, वेरियस अलग अलग चीज़ें जैसे कि आईआईटी, नीट, जेईई, सब चीज़ें जो है आपके लिए लेकर आता है, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। आपसे किसी भी टाइप का कोई भी पेमेंट नहीं मांगा जाता। अगर आप हमारे वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे वेरियस प्लेटफॉर्म पे आ सकते हैं, जैसे कि यूट्यूब आप हो गया, चैनल हो गया, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट हो गई और साथ साथ हमारा एप्लीकेशन हो गया। इन अगर डिफरेंट प्लेटफॉर्म से आप जाते हैं, दो या तीन वीडियोस देखते हैं तो आपसे किसी भी टाइप का कूपन कोड नहीं मांगा जाता। हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन सिर्फ आप ही के लिए, पक्का प्रॉमिस है हमारे Magnet Brains की तरफ से। हमारे वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऑफकोर्स आप वीडियोस को शेयर तो कर ही रहे होंगे हमारी डेली अपडेट्स के लिए, और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। बने रहिए हमारे सोशल मीडिया हैंगआउट्स पे, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम और ट्विटर पे। Thank you so much for watching this video.